Hello everyone, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूँगी कुछ ऐसे खूबसूरत फूलों वाले पौधे जिनकी कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो करके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। उस कंडीशन में कि अगर आपके पास इनका एक पौधा भी रखा हुआ है घर में तो उन पौधों से कटिंग ले लेकर आप बहुत सारे इस समय पॉट जो है वो रेडी कर सकते हैं। ये जितने भी फूलों वाले पौधे हैं ये बहुत लंबे समय तक जो है वो फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। पौधों की कटिंग को ग्रो करने के लिए यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी गार्डन सॉइल ली है, उसमें थोड़ी सी मैंने मात्रा कोकोपीट की रखी हुई है। और अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो सिंपल मिट्टी में या फिर सिंपल रेत में भी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। और कटिंग लगाने के लिए आप किसी भी वेस्ट में या फिर पॉट में मिट्टी जो है वो फसली आप भर लीजिए। और मिट्टी भरने के बाद मिट्टी को मॉइस्ट करना जो है वो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है जट्रोफा फ्लावरिंग प्लांट। जट्रोफा बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है जिसकी कटिंग आप गर्मी सर्दी कभी भी लगा दीजिए, बहुत आसानी से आठ दस दिन में ग्रो हो जाती है। कटिंग ग्रो करने के लिए मैंने अपने मदर प्लांट से तीन से चार इंच की दो कटिंग्स जो है वो मैंने कट कर ली हुई है। कटिंग ग्रो करने के लिए इस वाले पॉट में मैंने मिट्टी पहले डाल दी है, मिट्टी को मॉइस्ट भी कर दिया। बस हमने कटिंग को आ, हमने नीचे से तिरछा सा कट लगा के एक से दो इंच मिट्टी में दबा देना है। कटिंग लगाने के बाद आप कटिंग को कुछ दिन के लिए शेडी एरिया में रख दीजिए। मिट्टी में नमी बनाकर रखें, लेकिन सोगी मिट्टी बिल्कुल भी ना होने दें। और इस पौधे की जो कटिंग हो, होती है फ्रेंड्स वो 10-12 दिन में आसानी से जो है वो ग्रो हो जाती है। और ये जो अपडेट फ्रेंड्स देख रहे हैं ये एक मंथ की अपडेट है। एक मंथ में आप ये देख सकते हैं पौधे कितने बड़े बड़े हो, हो गए हुए हैं और इनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। और मैं इन पौधों की जो मैंने कटिंग लगाई थी उनको मैं इस पॉट से बाहर निकाल कर भी आप को दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसका रूट सिस्टम जो है वो डेवलप हो चुका हुआ है। फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के plants बना सकते हैं वो है हमारा पेंसी फ्लावरिंग प्लांट। ये एक विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है जो अप्रैल मई तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी कटिंग को लिया है और इस वाले वेस्ट में मैंने मिट्टी डाल दी हुई है। मिट्टी मेरी पहले से ही मॉइस्ट है, बस इसकी एक छोटी सी कटिंग को लेकर एक से दो नोड एरिया लेकर हमने मिट्टी में इसी तरह से दबा देना। फ्रेंड्स इस पौधे की कटिंग आठ से दस दिन में बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स जो मैंने कटिंग्स लगाई थी उसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो इसकी कटिंग को मैं बाहर निकाल के भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं जो मैंने कटिंग लगाई थी वो हंड्रेड परसेंट जो है वो ग्रो हो चुकी है। उसकी जड़ें बहुत अच्छे से हल्की हल्की सी आपको दिख भी रही होंगी। तो ये पौधे की कटिंग से ग्रो करके आप इसके भी फ्री के प्लांट जो है वो रेडी कर सकते हैं। ये पौधे छोटी छोटी कटिंग से आसानी से रेडी हो जाते हैं।
नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं, वो है हमारा केल, जिसे ऑर्नामेंटल कैबेज कहा जाता है। ये भी विंटर का एक सजावटी पौधा होता है जो बीज से, कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। नर्सरी में भी आसानी से इनके जो पौधे होते हैं तीस चालीस रुपये तक जो है वो मिल जाते हैं। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, इस वाले वेस्ट में मैंने एक प्लांट जो है वो मैंने सेव करा हुआ था समर में, और इसी मदर प्लांट से मैंने कुछ दो कटिंग्स मैंने कट करी थी, जिसे मैंने दूसरे वाले पॉट में जो है वो मैंने लगा दिया हुआ था। एक कटिंग मैंने इस वाले पॉट में लगाई थी, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। और अभी इन्हें मैंने धूप वाली जगह पर रखा हुआ है। धूप वाली जगह पर रखने से इनके जो कलर होते हैं वो बहुत ज़्यादा मेंटेन रहते हैं। और नेक्स्ट जो मैंने कटिंग थी वो इस वाले पॉट में मैंने लगाई हुई थी और वो कटिंग बिल्कुल ही आप देख सकते हैं बिल्कुल फेल हो चुकी हुई है।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के प्लांट बना सकते हैं वो है हमारा बिगोनिया का प्लांट। और ये देखिए, ये भी एक मेरा मदर प्लांट है जिससे मैंने एक छोटी सी कटिंग को कट करा हुआ है। ये पौधे कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं और समर में भी ये पौधे आसानी से सेव भी हो जाते हैं। और यहाँ पर ये देखिए, मैंने इसमें से एक छोटी सी कटिंग को कट करा हुआ है। फ्रेंड्स, इसकी एक से दो नोड एरिया लेकर आप इसे किसी भी वेस्ट में मिट्टी भर के मिट्टी को मॉइस्ट करके आप इसकी कटिंग को लगा दीजिए। ये पौधे की कटिंग आठ से दस दिन में आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी कटिंग जो है वो इस वाली वेस्ट में लगा दी है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, जो मैंने कटिंग लगाई थी उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। अब मैं इसकी कटिंग को निकाल कर आपको चेक भी करवाती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, जो कटिंग मैंने इस वेस्ट में लगाई थी उसकी जड़ें बहुत अच्छे से यहाँ पर ये देख सकते हैं बन चुकी हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है फ्रेंड्स। जब भी आप इसकी कटिंग को ग्रो करें पानी का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि ओवर वाटरिंग से इनकी जो कटिंग्स है वो गल जाती हैं।
नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है कैलन कोई फ्लावरिंग प्लांट। ये भी विंटर का एक बेहद ही खूबसूरत सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है। वैसे इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। जो वेराइटी आप देख रहे हैं ये इसकी हाइब्रिड वाली वेराइटी है जिसमें रंग बिरंगे फूल आते हैं। इनके फूल लंबे समय तक अपने पौधों पर बने रहते हैं। ये पौधे कटिंग से और लीव से इजीली प्रोपोगेट जो है वो हो जाते हैं। इस वाले पॉट में आप ये देख सकते हैं मैंने इनकी छोटी छोटी कटिंग्स भी डाल दी थी, बड़ी अच्छी उनकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। और इसके अलावा फ्रेंड्स इनकी जो लीव्स होती हैं उनको सिंपल मिट्टी के ऊपर रख देंगे तो वहीं से ये पौधे अपनी जड़ें जो है वो हल्की हल्की बना लेंगे। और सकुलेंट होने की वजह से इनको वाटर की नेसेसिटी इतनी नहीं रहती है। पानी इन पौधों को तभी दे जब इनकी मिट्टी टोटली ड्राई हो जाए।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के plants बना सकते हैं वो है हमारा नस्टीशियम का फ्लावरिंग प्लांट। ये भी एक विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है जो बहुत ही फास्ट ग्रोथ करता है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैंने इसके मदर प्लांट से एक छोटी सी कटिंग को कट कर लिया हुआ है और इस पौधे की जो कटिंग है फ्रेंड्स वो विद इन वीक में ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं इसके नीचे की लीव्स को हटाकर आप इसे एक से दो नॉड एरिया किसी भी मिट्टी में डाल दीजिए। जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैंने इस बेस में मिट्टी डाली हुई है, मिट्टी मेरी ऑलरेडी गीली है। तो बस इसी तरह से छोटी सी कटिंग को आप लगाकर इसे कुछ दिन के लिए शेडी एरिया में रख देंगे। जब आपकी कटिंग लग जाएगी तब आप इसे फुली सन में आप इसे रखकर ग्रो कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग मेरी ऑलमोस्ट लग चुकी हुई है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग लगाए हुए काफ़ी टाइम हो गया और इसी में ही इनकी फ्लावरिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी हुई है। तो ये पौधे भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो मैं इसकी कटिंग को बाहर निकाल के भी आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हुई हैं। तो आप भी इन पौधों को कटिंग से ग्रो करके इनके फ्री के plants बना सकते हैं। इनमें बहुत अच्छी और ज़बरदस्त फ्लावरिंग होती है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा चमेली फ्लावरिंग प्लांट। ये भी एक परमानेंट फ्लावरिंग वाइन होती है जिसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं, फूलों में भीनी भीनी सी खुशबू भी रहती है। तो ये पौधे भी आप कटिंग से रेडी कर सकते हैं। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी दो ब्रांचेस को कट कर दिया हुआ है। इससे पहले भी मैंने आप सबके साथ इसकी प्रोपोगेशन को शेयर करा हुआ है। जैसे दूसरे पॉट में मैंने इसकी कटिंग लगाई थी, उसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। और ये पौधे की कटिंग पाँच से छः इंच की आप बना लीजिए, नीचे की लीव्स को हटा के किसी भी मिट्टी में लगा देंगे फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने नीचे की लीव्स को हटा दिया है और इस वाले पॉट में मैं लगा दूंगी। इस वाले पॉट की मिट्टी जो है फ्रेंड्स वो ऑलरेडी गीली है और कुछ दिन के लिए आप इन्हें थोड़ा शेडी एरिया में रख दीजिए। जब पौधे आपके एक्टिव हो जाएँ तब आप इन्हें फुली सन में रख कर ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनकी दो कटिंग्स जो थी वो लगाई थी। समटाइम क्या होता है कि जो कटिंग्स लगाते हैं वो फेल भी हो जाती है। हमारे जे एंड के में ठंड भी बहुत अधिक रहती है, तो ठंड के कारण इसकी एक कटिंग जो है वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं हो पाई है, जैसे कि आप उसकी कंडीशन भी देख सकते हैं। लेकिन दूसरी जो कटिंग है फ्रेंड्स वो आप देख सकते हैं बिल्कुल एक्टिव है, उसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। मैंने इन पौधों की कटिंग को सर्दियों में ग्रो करा हुआ। फ्रेंड्स नेक्स्ट है मैक्सिकन हैदर प्लांट और ये भी एक श्रब प्लांट होता है जिसकी हाइट छोटी छोटी सी रहती है। आप छोटे छोटे कंटेनर में भी इनको ग्रो कर सकते हैं। छोटी छोटी टिप की कटिंग से आसानी से इनके भी नए नए पौधे जो हैं वो फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं अपने मदर प्लांट से मैं इसकी छोटी छोटी कटिंग को ग्रो करके इनके भी प्लांटर जो है वो रेडी कर रही हूँ। तो ये पौधे पूरा साल फ्लावरिंग करते रहते हैं और मेरे गार्डन में इन ये पौधे जो है सर्दियों में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। काफ़ी हार्डी ये प्लांट होता है। इसकी कटिंग भी आठ से दस दिन में जो है वो ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कटिंग मैंने जो है वो लगा दी हुई है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए जो कटिंग्स मैंने लगाई थी फ्रेंड्स वो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो एक कटिंग को मैं बाहर निकाल के भी बताती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इनकी कितनी अच्छे से इन इनकी जो कटिंग है उनकी जड़ें जो है वो बन चुकी हैं। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं, घर बैठे आप ढेरों पौधे कटिंग द्वारा जो है वो रेडी कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा फ्रेंच मैरीगोल्ड। ये पौधे ऐसे होते हैं जो पूरा साल बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और बहुत ही आसानी से कटिंग से और बीज द्वारा आप जब चाहें इनको ग्रो कर सकते हैं। आप चाहें तो इनके सूखे हुए फूलों को कहीं भी आप इनको डाल देंगे तो बहुत ही आसानी से इनके नए नए पौधे जो है बना सकते हैं। और अगर आपको बहुत जल्दी इनमें फ्लावरिंग चाहिए तो आप इन पौधों को कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इन पौधों की कटिंग जो है आठ से दस दिन में ग्रो हो जाती है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को आप बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के plants बना सकते हैं वो है हमारा ये फोरविया मिली का प्लांट। इसकी कोई भी वैरायटी हो, इस पौधे की कटिंग को आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप इस पौधे के साथ कोई भी वर्क करने जाएँ तो बी केयरफुल, क्योंकि इस पौधे के साथ बहुत सारे कांटे भी रहते हैं। आप ग्लव्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हैं अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी कुछ कटिंग्स जो है वो कट करी है। इनकी ब्रांचेस पर में से वाइट सैप निकलता है। जब भी आप कटिंग को ग्रो करने जाएँ तो आप कोशिश करें कि इनके सैप को स्टॉप होने दें, फिर इनकी कटिंग को ग्रो करें। तो यहाँ पर ये आप देखिए फ्रेंड्स, मैंने ग्लव्स नहीं डाले, इसलिए मैं थोड़ा बड़े ध्यान से इनको इस वाले पॉट में रख रही हूँ। तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। बस इस एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें, इनकी मिट्टी को थोड़ा सा ड्राई बेसिस पर रखें, क्योंकि इनकी ब्रांचेस में भी काफ़ी मॉइस्चर जो है वो रहता है। अधिक पानी की वजह से इनकी जो कटिंग है बहुत जल्दी गल जाती है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। इस वाले पॉट में भी आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैंने इसकी छोटी सी कटिंग जो थी वो डाल दी हुई थी और जिसमें फ्लावरिंग जो है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। और ये मोस्ट हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, पूरा साल ये पौधे फ्लावरिंग करते रहते हैं। फ्रेंड्स, नॉर्मली जो लोग बीज से पौधों को ग्रो करना पसंद नहीं करते हैं तो वो चाहें तो इन पौधों को कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, ये है पिटूनिया प्लांट, जो कटिंग से आप आसानी से इनके नए नए पौधे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, पिटूनिया प्लांट की आप जितनी भी ज़्यादा ऊपर से आप इनकी पिंचिंग करते जाएंगे या फिर इनकी कोई छोटी छोटी कटिंग्स को कट करके आप दूसरे वाले पॉट में लगाते जाएंगे, इससे होगा क्या कि जो हमारा मदर प्लांट होगा वो और भी ज़्यादा बुशी होगा, घना होगा, उसमें और भी साइड ब्रांचेस निकलेंगी और जितनी सारी ब्रांचेस होंगी उतनी ही ज़्यादा वो हैवी ब्लूमिंग जो है वो देता है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने एक छोटी सी कटिंग को मैंने कट करा है और जिसे मैंने इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दिया है। तो अगर आपके पास भी इस टाइम पर पिटूनिया प्लांट है तो आप उनकी छोटी छोटी कटिंग्स को कट करके दूसरे वाले पॉट में लगाते जाएँ, तो ऐसे में विद इन वीक में आप बहुत सारे पौधों को फ्री में ग्रो कर लेंगे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं जो पिटूनिया प्लांट की मैंने कटिंग लगाई थी वो बहुत ही अच्छे से ग्रो हो चुकी हुई है। इस पौधे की कटिंग जो है वो सात से आठ दिन का टाइम लेती है ग्रो होने में। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसकी जड़ें जो है वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है लॉलीपॉप फ्लावरिंग प्लांट, जिसे श्रिम्प प्लांट कहा जाता है। और मेरे वाले पौधे भी आप जैसे कि देख सकते हैं बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। तो ये पौधे की कटिंग भी आप कभी भी ग्रो कर सकते हैं। इस पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। तो इसके मदर प्लांट से मैंने चार पाँच इसकी कटिंग जो है वो ले ली है। और इस वाले वेस्ट में जैसे कि आप ये देख सकते हैं मैंने मिट्टी पहले ही डाल दी है। सर्दियों की वजह से मेरी जो मिट्टी है वो
गीली है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी छोटी छोटी कटिंग्स आप बना लेंगे। नीचे की लीव्स को हटा के इसका एक से दो नोड एरिया लेकर आप इसे किसी भी मिट्टी में लगा देंगे तो इसकी कटिंग बहुत आसानी से सात से आठ दिन में जो है वो ग्रो हो जाती है। जितनी भी कटिंग्स थी फ्रेंड्स वो सभी मैंने इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दी है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। सारी कटिंग्स बहुत अच्छे से ग्रो हो चुकी हुई हैं और एक वाली कटिंग में फ्लावरिंग जो है वो भी हो रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हैं। तो ये पौधे की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
इस डहेलिया प्लांट की कटिंग भी आप इस टाइम बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अगर आपके पास इसका एक पौधा भी है तो आप वहाँ से इसकी ढेरों फ्री के plants जो हैं वो कटिंग से ग्रो करके बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये पौधे भी छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो ये देखिए, मैंने अपने एक मदर प्लांट से इसकी एक छोटी ढाई से तीन इंच की कटिंग को कट करके इस वाले छोटे पॉट में मैंने लगा दिया हुआ। तो फ्रेंड्स, इस पौधे की कटिंग भी बहुत ही आसानी से पाँच से छः दिन में जो है वो ग्रो हो जाती है। और अगर आपके एक पौधा इसका नर्सरी से लेकर आएंगे तो फ्रेंड्स, तो आप सोचिए कितने फ्री के प्लांट जो है वो बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये इस वाले पॉट में मैंने जो छोटी सी कटिंग जो डहेलिया प्लांट की मैंने लगाई हुई थी, तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं बड़े अच्छे से उसकी जड़ें जो हैं वो बन चुकी हुई हैं। तो आप इस टाइम पर आप चाहें तो डहेलिया प्लांट की कटिंग को भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स के साथ। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप नए नए पौधे इस टाइम पर बना सकते हैं वो है बालसम इम्पेशंस प्लांट। ये भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, जिसे आप पूरा साल अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। पर ये फ्लावरिंग जो है वो विंटर में करते हैं और बेस्ट पार्ट ये है कि ये छोटी छोटी कटिंग से आसानी से आप इनके नए नए पौधे इस टाइम पर बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने अपने एक मदर प्लांट से इसकी एक कटिंग को कट करा हुआ है। फ्रेंड्स, इसकी कटिंग को ग्रो करने के लिए आप तीन से चार इंच की कटिंग को ले लीजिए। नीचे की लीव्स को हटा के आप इसे एक से दो नॉट एरिया जो है वो आप इसे किसी भी मिट्टी में डाल देंगे फ्रेंड्स। तो ये पौधे की जो कटिंग है वो ग्रो होने में आठ से दस दिन का टाइम लेती है, पर ये बहुत ही ईजिली जो है वो ग्रो हो जाती है। तो अगर आपके पास इसके मदर plants रखे हुए हैं तो इस टाइम पर आप इन पौधों की कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कटिंग्स ग्रो करते टाइम आप एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, अगर आप विंटर में पौधों की कटिंग को ग्रो कर रहे हैं तो वन टाइम अगर आप मिट्टी को वाटरिंग करते हैं तो सेकंड टाइम वाटरिंग तभी करेंगे जब मिट्टी जो है वो ड्राई हो जाए। नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग से ग्रो करके हम नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा इम्पेशंस का फ्लावरिंग प्लांट। और ये छोटी छोटी हाइट वाला इम्पेशंस फ्लावरिंग प्लांट होता है जो बहुत ही हैवी फ्लावरिंग करता है। और बेस्ट पार्ट ये है कि अगर आपके पास इनके एक दो पौधे भी रखे हुए हैं तो आप इन पौधों की छोटी छोटी कटिंग्स को ग्रो करें और डिफरेंट डिफरेंट वेज में आप इनको लगा सकते हैं। चाहे आप इसे कंटेनर में लगाएं, चाहे आप इसे हैंगिंग बास्केट में लगाएं, ये पौधे बहुत ही तेज़ी से फैलते हैं और बहुत ही हैवी ब्लूमिंग करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, अपने मदर प्लांट से इसकी एक मैंने छोटी कटिंग को कट करके इस वाले वेस्ट में मैंने लगा दिया था। और यहाँ पर अब नेक्स्ट देख सकते हैं जो मैंने कटिंग इस वाले वेस्ट में मैंने लगाई हुई थी। और ये देखिए फ्रेंड्स, कटिंग भी ग्रो हो चुकी हुई है और इस वेस्ट में भी उसने ब्लूमिंग जो है वो स्टार्ट कर दी हुई है। तो अब मैं यहाँ आपको उसकी जड़ें जो है वो भी बता देती हूँ फ्रेंड्स। और ये कटिंग लगाए हुए मुझे सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ता ही हुआ है, तो ये पौधे एक हफ्ते के अंदर अंदर आप इनके नए नए पौधे जो है वो फ्री में बना। फ्रेंड्स, कुछ फूलों वाले पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें आप पूरा साल इनकी कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं और ये पौधे बहुत ही खूबसूरती के साथ पूरे पॉट को बहुत ही जल्दी कवर कर लेते हैं। उनमें से एक है बेबी सनरोज का प्लांट। बेबी सनरोज एक सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है जिसमें छोटे छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं। हालांकि विंटर में इसमें फ्लावर्स की थोड़ी सी कमी ज़रूर आ जाती है, बट इसकी लीव्स काफ़ी खूबसूरत होती है जिन्हें आप छोटी छोटी टिप की कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें दो वेराइटीज़ आती है, ग्रीन वाली जो आप देख रहे हैं और इसमें एक वेरीगेटेड भी आती है। तो उनमें बहुत सुंदर सुंदर रेड, येलो, मजंटा कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं। आप इन्हें छोटे कंटेनर से लेकर हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। बहुत जल्दी ये पौधे पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस टाइम पर आप चाहें तो हाइब्रिड प्लांट विंका की भी कटिंग इस टाइम पर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये पौधे की कटिंग भी छोटी छोटी कटिंग से आसानी से इनके नए नए पौधे तैयार कर सकते हैं। ये पौधे पूरा साल फ्लावरिंग जो है वो करते रहते हैं। बस इन पौधों को ओवर वाटरिंग से बचाना होता है, क्योंकि समटाइम जब बहुत टाइम तक इनके पॉट में पानी जो है वो रुका रहता है तो ऐसे में ये पौधे बहुत जल्दी फंगस क्रिएट हो जाती है, जिसके चलते हमारे विंका के पौधे हैं जो ज़्यादा टाइम तक नहीं चलते हैं। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान। फ्रेंड्स, क्राइसेंथेमम जिसे गुलदाउदी कहा जाता है, ये भी विंटर का बेहद ही खूबसूरत और हैवी ब्लूमिंग देने वाला प्लांट होता है। तो इन पौधों को भी आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। हालांकि अगर हम इन पौधों की कटिंग को अभी लगाते हैं तो हो सकता है इसकी ब्लूमिंग आते आते उनके जो फ्लावर्स का जो साइज़ है वो थोड़ा सा छोटा ज़रूर हो जाता है, बट ये पौधे कटिंग से आसानी से रेडी हो जाते हैं, जिन्हें आप नेक्स्ट सीज़न के लिए भी सेव कर सकते हैं। सो, अगर आपको फूलों वाले पौधे बीज से ग्रो करना थोड़ा सा टफ लगता है तो आप इन पौधों की कटिंग को ग्रो करके बहुत से प्लांट जो वो फ्री में बना सकते हैं। आई होप आज की वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.